Good afternoon friends, आप पढ़ रहे हैं power point study. Power point study हम पढ़ेंगे lucent, ठीक है। इसमें हम क्या पढ़ेंगे? lucent के बारे में, ठीक है। ये आपकी कौन सी छठवीं क्लासेस है, छठवीं सातवीं क्लासेस है, ठीक है। ठीक है, हम पढ़ेंगे पावर पॉइंट स्टडी में lucent, ठीक है। आज है 7 जनवरी और आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी में lucent, ठीक है। और ये पढ़ रहे हैं शाम को 6 बजे आपको रोज़ lucent मिल जाएगी, ठीक है। इसमें सुबह के बैच में क्या लगता है, डेली करंट अफेयर लगता है, और हम शाम के टाइम क्या पढ़ते हैं, lucent पढ़ते हैं, ठीक है। ये नया बैच हुआ है अभी, ठीक है। वैदिक सभ्यता, lucent में क्या पढ़ेंगे हम? वैदिक सभ्यता, वैदिक सभ्यता, ठीक है। वैदिक सभ्यता कब से कब तक मानी जाती है, वैदिक सभ्यता के बारे में, ठीक है। वैदिक सभ्यता, ठीक है, हमने यहाँ तक सिंधु घाटी सभ्यता तक पूरा कर लिया था, पढ़ेंगे हम इसमें वैदिक सभ्यता। वैदिक सभ्यता का टाइम पीरियड 1500 से 1600 ईसा पूर्व, ठीक है। ये क्या माना जाता है? वैदिक सभ्यता का टाइम पीरियड माना जाता है। कितना? 1500 से 1600 ईसा पूर्व में। इसका सबसे इसमें वेद, किसका? वेद का, वेद का क्या था? एक अर्थ था। वेद का क्या था? वेद शब्द का अर्थ था, जिसका अर्थ था ज्ञान। वेद शब्द का अर्थ क्या था इसमें? ज्ञान था, ठीक है। किसका? वैदिक सभ्यता में वेद, वेद वेद शब्द का अर्थ क्या माना जाता है? वेद शब्द को क्या माना जाता था? ज्ञान माना जाता था। इसी कारणों से वेदों की, इस काल को वेदों की रीतियों का काल भी कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? वेदों की रीतियों का काल, वेदों की श्रुतियों का, ठीक है। इसे वेदों की श्रुतियों का काल भी कहा गया है, ठीक है। किसको? वेदों को श्रुतियों का काल भी कहा गया है, ठीक है।
ठीक है, इसमें आपको बताया गया था 4 वेद थे, ऋग्वेद, सामवेद, अर्थवेद और यजुर्वेद। ठीक है, उसमें कितने 10 मंडल, कितने ऋग्वेद में, किसमें, ऋग्वेद में 10 मंडल 1028 क्या थी सूक्तियाँ। ऋग्वेद में कितनी थी? 10 मंडल 1028 सूक्तियाँ। कितनी ऋग्वेद में? 10 मंडल 1028 सूक्ति। आपको इसमें शॉर्ट चीज़ें, पहले शॉर्ट चीज़ें निपटाई जाते हैं। इसमें ऋषि उनके मंडलों के बारे में लिखते हैं। ठीक है, अपन क्या लिखते हैं, इनके ऋग्वेद के बारे में ऋषि और उनके मंडलों के बारे में बताते हैं। ठीक है, ऋषि और उनमें उनके में कौन कौन से मंडल लिखे गए, ये तरफ डाल लीजिए। गोस्वामित, ठीक है, इनके ऋषि में द्वितीय मंडल लिखा गया। कौन से? द्वितीय मंडल के बारे में, द्वितीय मंडल। ठीक है, किन ऋषि में? इनके विश्वामित्र में, विश्वामित्र में तृतीय मंडल। ठीक है, वामदेव, वामदेव के बारे में किस मंडल में लिखा गया? चतुर्थ मंडल के बारे में किसके? वामदेव के बारे में बताया गया है। ठीक है, अत्रि, ठीक है, पंचम, ठीक है, भरद्वाज षष्ठ, वरिष्ठ सप्तम मंडल, सप्तम मंडल। ठीक है, किन ऋषियों के बारे में किस मंडल में दिया गया है, किन और किन ऋषियों के बारे में किस मंडल में बताया गया है इनके द्वारा लिखित गई व्यवस्था में। ठीक है, इनके बारे में गोस्वामी ऋषि द्वारा द्वितीय मंडल में, विश्वामित्र द्वारा तृतीय में, वामदेव द्वारा चतुर्थ मंडल में, अत्रि द्वारा पंचमे मंडल में, भरद्वाज द्वारा षष्ठ मंडल में और वरिष्ठ द्वारा सप्तम मंडल में, भरद्वाज द्वारा षष्ठ मंडल में, भरत द्वारा सप्तम मंडल में बताया गया है।
ठीक है, अब इसमें क्या पढ़ेंगे, ऋग्वेद में इनके काल, प्राचीन काल में आधुनिक, मतलब नदियों के प्राचीन नाम और आधुनिक नाम के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, प्राचीन काल में इनके नाम, ठीक है, ऋग्वैदिक कालीन नदियों के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, इसमें उनके आधुनिक नाम और वर्तमान नाम, मतलब आधुनिक नाम और प्राचीन नाम के बारे में बताएंगे हम। ठीक है, कि किस नदी को किस काल में किस नाम के द्वारा बताया गया है। ठीक है, प्राचीन नाम बताएंगे नदी के। ठीक है, कुंभा, ठीक है, कुंभा, इसको कौन सा, काबुल। कुंभा किस नाम से प्रसिद्ध थी? काबुल। बितिस्तात, इसको झेलम बोलेंगे। इस नदी का नाम क्या था? झेलम नाम था। ठीक है, अस्कनी, अस्कनी नदी को, ठीक है। कुंभा, इसको बोलेंगे काबुल, काबुल की नदी, ठीक है, मतलब काबुल की नदी नहीं, कुंभा एक प्राचीन नाम था जिसका आधुनिक नाम क्या है? काबुल। ये काबुल की क्या है, एक नदियों के प्राचीन नामों के बारे में बताया गया। बितिस्त्रा, इसको क्या बोलेंगे? झेलम। अकसनी, ठीक है, इसको बोलेंगे चिनाब। ठीक है, कुछ प्रमुख नदियों के बारे में क्या क्या बताया गया। पुरुषाणी, पुरुषवाणी, ठीक है, पुरुषवाणी इसको क्या बोलेंगे? रावी। ठीक है, और पुरुषवाणी मतलब रावी नदी वही नदी है जिस पर दशरथ यज्ञ किया गया था। ठीक है, ठीक है, दशरथ यज्ञ मतलब एक यज्ञ, युद्ध, दशरथ यज्ञ नामक युद्ध हुआ था, किसमें? रावी नदी पर। ठीक है, किन किन के बीच? ठीक है, इन दोनों, इस मतलब इन नदियों के बीच कौन सा? दशरथ, दशरथ युद्ध हुआ था। किन किन के बीच हुआ था? सुदास प्लस 10 जन, 10 जनों के बीच इसी तट पर क्या हुआ था? दशरथ युद्ध हुआ था। कौन सी? रावी नदी के तट पर क्या हुआ था? <coughs> दशरथ यज्ञ हुआ था सुदासन और 10 जनों के बीच में, ठीक है। गाँव और इसमें 2-3 नाम और हैं, विस्पास, विपास, विस्पास, उसको क्या बोलेंगे? व्यास नदी, व्यास नदी, ठीक है। एक और इसमें गोमती को गोमाला, पहले बोलते थे गोमती, अब बोलते हैं गोमाला, गोमाल, गोमती को गोमल, ठीक है। ये इसकी प्रमुख नदियां थी, ठीक है। एक ये परसुणी बोले, इसको क्या आधुनिक नाम क्या है इसका? रावी। इस पर दस यज्ञ युद्ध हुआ था, ठीक है। सुदासा और 10 जनों के बीच में इस पर एक 10 यज्ञ युद्ध हुआ था, ठीक है। ठीक है, ये पॉइंट खत्म हो गया। जो जो इसमें रह चुके हैं ऋग्वेद में पॉइंट, वो आपको पढ़ाए जा रहे हैं, ठीक है। ठीक है, आयुर्वेद मतलब आर्यों ने सबसे प्रारंभ में क्या किया, ठीक है। आर्य जो थे, आर्यों ने ये सबसे पहले क्या थे, ये क्या थे, एक चरवाहा थे, ठीक है। ये पशु चर के और कृषि करके अपना क्या करते थे, जीवन व्यतीत करते थे। क्या करते थे? कृषि और चरवाहा, ठीक है, या पशु चारक, ठीक है। ये क्या करते थे, पशु चारक थे, ठीक है। ये क्या करते थे, आर्य अपना जीवन, साधारण जीवन जीते थे और ये कृषि और अपने पशुओं को चराकर अपना जीवन करते थे। इसको क्या कहा जाता है, इस धंधे को इन्होंने अपनी भाषा में, मतलब इनके इस कार्य को क्या कहा, इसको ये लोग कहते थे गौण धंधा, गौण धंधा कहा जाता था, ठीक है। इनके इस कार्य को क्या कहा जाता था, गौण धंधा कहा गया था, ठीक है। आर्यों ने क्या बताया, आर्यों ने बहुत चीज़ों के बारे में बताया। आर्यों ने बताया कि आर्यों के टाइम यहाँ घोड़े का उपयोग केवल रथ पर, केवल रथ पर मिला, रथ के साक्ष्य मिले। मतलब इन आर्यों ने बताया कि केवल ये घोड़े का उपयोग किसमें करते थे, रथ को चलाने के लिए अपने घोड़े का उपयोग करते, अपने घोड़े नहीं मतलब घोड़े का उपयोग करते थे। <coughs> भरत कुल के पुरोहित वरिष्ठ थे, ठीक है, ठीक है, वरिष्ठ भरत, इसमें कुछ पॉइंट है। भरत कुल के पुरोहित कौन थे? भरत कुल के पुरोहित कौन थे? वरिष्ठ को भरत कुल का पुरोहित कहा जाता है। किसको? वरिष्ठ को। वरिष्ठ को भरत कुल के पुरोहित को वरिष्ठ कहा जाता था, ठीक है। क्या कहा जाता था? वरिष्ठ कहा जाता था। भरत कुल के पुरोहितों को क्या कहा जाता था? वरिष्ठ कहा जाता था। ऋग्वेद में कितनी नदियों का जिक्र किया गया? ऋग्वेद में, ठीक है, कितनी नदियों का उल्लेख, नदियों का उल्लेख, ठीक है, क्या हुआ? ऋग्वेद में कितनी नदियों का उल्लेख किया जा रहा है ये बताया गया। ऋग्वेद में नदियों का कितनी? 21 नदियों का उल्लेख है। कितनी? ऋग्वेद में कितना है नदियों का उल्लेख? किसमें? ऋग्वेद में। ये किसमें? ऋग्वेद में। ऋग्वेद में कितनी? 21 नदियों का उल्लेख है। ये किसमें बताया गया है? आर्यों ने अपने ऋग्वेद में कितनी? 21, कुल 21 नदियों का उल्लेख किया है। और <coughs> इन्हें इनके तम्बाकू का भी ज्ञान था, ठीक है। इनके लोगों को तम्बाकू का ज्ञान नहीं था, ठीक है, सॉरी, तम्बाकू का ज्ञान नहीं था, ठीक है। वैदिक काल के लोगों को तम्बाकू का क्या ज्ञान नहीं था, ठीक है। इन लोगों को तम्बाकू के बारे में नहीं पता था कि तम्बाकू का उपयोग, मतलब तम्बाकू किस प्रकार का उपयोग किया जाता है। ऋग्वेद में 250 बार कितना, किसका कितना? 250 बार इंद्र देवता, 250 बार इंद्र देवता का उल्लेख किया है। इसमें इंद्र देवता को क्या? प्रतापी राजा, प्रतापी देवता या प्रतापी राजा के रूप में जाना जाता था। प्रतापी देवता या प्रतापी राजा के रूप में जाना जाता था, ठीक है। और इनके बारे में और है, ठीक है, इनके छोटे छोटे पॉइंट है, ठीक है, ऋग्वेद के बारे में, कि ऋग्वैदिक वैदिक सभ्यता के बारे में जो उसमें ऋग्वेद है उसमें छोटे छोटे पॉइंट है, ठीक है। उत्तर वैदिक काल में सबसे प्रतापी राजा कौन थे? ठीक है, उत्तर वैदिक काल में सबसे प्रतापी राजा कौन से थे? उत्तर वैदिक काल के सबसे प्रतापी राजा, ठीक है, सॉरी देवता, सबसे प्रतापी देवता कौन से थे? इसके सबसे प्रतापी देवता क्या प्रजापति को माना जाता है, ठीक है। इनके सबसे प्रतापी देवता किसको? प्रजापति को माना जाता है। राजा के प्रमुख राजा के किसके? राजा के प्रमुख सलाहकार, राजा के प्रमुख सलाहकार को क्या माना जाता था? राजा के प्रमुख सलाहकार को पुरोहित, राजा के प्रमुख सलाहकार को क्या? पुरोहित माना जाता था, ठीक है। और आर्य अपने और ठीक है, ये हो गया। ये क्या करते थे? अपने राजा के प्रमुख सलाहकार <coughs> को क्या मानते थे? पुरोहित मानते थे, ठीक है। और मनोरंजन के लिए, ठीक है, मनोरंजन के लिए क्या करते थे? ठीक है, कोई भी सभ्यता में कोई भी अपने मनोरंजन के लिए राजा क्या करते थे? ये संगीत, रथ यात्रा, क्या संगीत, यात्रा क्या करते थे? ये संगीत और क्या करते थे? रथ यात्रा का प्रचलन करते थे, ठीक है। उसमें रथ यात्रा मतलब एक तरीके से दौड़, रथ दौड़, सॉरी रथ यात्रा नहीं, सॉरी रथ दौड़ और घोड़ा दौड़ और घृत क्रीड़ा क्या करते थे? उपयोग करते थे, ठीक है। ये अपने मनोरंजन के लिए संगीत, रथ दौड़, घोड़ा दौड़, ठीक है, और घृत है, सॉरी घृत नहीं है, घृत है, घृत क्रीड़ा का उपयोग करते थे, ठीक है, ठीक है। ऋग्वेद के नाई को, ठीक है, ऋग्वेद के नाई होता ना, जो बाल काटने वाले होते ना, तो ऋग्वेद में इसका भी उल्लेख है। इसके नाई को क्या कहते थे? बप्ता, बप्ता। इसके नाई को क्या कहते थे? बप्ता कहते थे, ठीक है। सर्वप्रथम, ठीक है, इसमें और क्या होता था? इसमें कुछ चीज़ें और भी हैं, ठीक है, एक वहीं से लिख लो, यहीं से, ठीक है। सर्वप्रथम कर लगाने की प्रथा, सर्वप्रथम कर लगाने की प्रथा किस वैदिक काल, मतलब किस वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में, किस कौन सी उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में क्या हुआ, कर लगाने की प्रथा के बारे में बताया गया। कितना सर्वप्रथम उत्तर वैदिक काल में यह बताया गया कि इन्होंने जनता पर क्या लगाया, कर लगाया। इसके बारे में इन्होंने बताया, एक तरीके से ये अपने यहाँ से कर लगाते थे, ये उसमें लिखा हुआ है, ऋग्वेद में बताया गया है कि उत्तर वैदिक काल में कर लगाने की प्रथा क्या थी, शुरू थी, ठीक है। अथर्ववेद, ठीक है, अथर्ववेद को क्या क्या आ गया, ब्रह्मा देव, ब्रह्म वेद कहा गया। किसको, ब्रह्म वेद, ठीक है। किसको, अथर्ववेद को क्या किया गया, ब्रह्म वेद के नाम से जाना गया। ये वैदिक काल में बताया गया है कि वैदिक काल सभ्यता में मतलब जो 1000 मतलब 100 साल चली है, ठीक है। इसमें बताया गया है कि अर्थवेद को ये लोग क्या मानते थे, ब्रह्म वेद काल के नाम से जानते थे, ठीक है, ब्रह्मवेद काल के नाम से जानते थे, ठीक है। अथर्ववेद को क्या ब्रह्मवेद काल, ब्रह्मदेव वेद के नाम से जानते थे, ठीक है, ठीक है। ऋग्वेद में इसमें क्षत्रियों को किस नाम से जानते थे, किसको, क्षत्रियों को, इसमें क्षत्रिय को, ठीक है, जो होता था सैनिक होता था उसको किस नाम से जाना जाता था, उसके लिए राजन्य, किसके लिए राजन्य नामक शब्द का प्रयोग किया जाता था, ठीक है। ऋग्वेद में इसमें पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं थी, ठीक है। इसमें क्या था, पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था, और ना ही उत्तर वैदिक काल में, ठीक है, ऋग्वेद में और ना ही उत्तर वैदिक काल में पर्दा प्रचलन के बारे में बताया गया है, ठीक है।
इसमें किसी संयुक्त परिवार की प्रथा थी, संयुक्त परिवार की प्रथा थी, ठीक है। मतलब संयुक्त परिवार की इसमें प्रथा थी, एक तरीके से अपन कितना परिवार बना सकते हैं इस चीज़ की इसमें क्या थी, प्रथा थी। इसमें ओम शब्द को, किसको, ओम शब्द को, ओम शब्द को किस <coughs> ओम शब्द को ब्रह, ठीक है। इसमें क्या है, ओम शब्द को, ठीक है, क्या है जी, ओम शब्द है जी, ओम लिखा है उनके टाइम में ऐसा ओम लिखा जाता था, ठीक है। ओम शब्द को बृहद उदाहरण के उपनिषद से लिया गया, बृहदारण्यक उपनिषद से लिया गया है, ठीक है। और सत्यमेव जयते मुंडको उपनिषद से लिया गया है, ठीक है, ये तो सबको ही पता है। इसमें पाप, इसमें नरक और स्वर्ग का उल्लेख है, ठीक है। इसमें नरक व स्वर्ग का उल्लेख है, ठीक है। किसमें, ऋग्वेद में। किसमें नरक व स्वर्ग का उल्लेख है, किसमें, ऋग्वेद में, ऋग्वेद में किसका, नरक व स्वर्ग का उल्लेख है, ठीक है। ऋग्वेद में नरक व स्वर्ग का उल्लेख है, ठीक है, ये बताया गया है, ठीक है। इसमें ऋग्वेद में, ठीक है, इसमें क्या हुआ, वैदिक काल के ऋग्वेद में किसको, जो क्या होते थे, वैद्य होते या चिकित्सक को क्या कहा जाता है, इसके में चिकित्सक को, इसमें किसको, चिकित्सक को क्या कहा जाता था, इसमें चिकित्सक को भेष, भेष कहा जाता था, भेष कहा जाता था, ठीक है, ठीक है। इसमें अग्नि देवता, अग्नि, ठीक है, मतलब अग्नि देवता नहीं, सिर्फ अग्नि देवता व मानव के, देवता व मानव के मध्यस्थ भूमिका करती थी, मध्यस्थ की भूमिका निभाती थी, ठीक है। एक क्या था, अग्नि के माध्यम से निभाने वाले देवता थे, अग्नि थे, अग्नि देवता जिनको माना जाता था। वो देवता और मानव के मध्य से एक भूमिका निभाते थे कि आप मानव अपन कोई भी चीज़ अर्पित करता है तो वो सीधा मतलब आहुति के तौर पे तो वो देवता स्वीकार करता है, ठीक है। और इसमें मारुत तूफान के देवता माने जाते थे, तूफान के देवता, ठीक है। किसको? मारुत को तूफान का देवता माना जाता था, ठीक है। इसमें बताया गया है कि मारुत नामक देवता जो कि तूफान के देवता को माना जाता था। और सबसे पहले इन्होंने तांबे धातु का प्रयोग किया, तांबे धातु का प्रयोग किया, ठीक है। ये पहले वाली क्लास में बताया गया। अब इसमें वैदिक काल को और विस्तृत कर दिया गया है, ठीक है। इसमें 2-3 पॉइंट और रह गए, ठीक है, वो और आप लोग लिख लीजिए, वो और इम्पोर्टेंट है, पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। मतलब आपको lucent की ऐसी कोई क्लास नहीं मिलेगी कहीं पे भी, जितनी भी इसमें बताया गया है। चीज़ें थोड़ी भले ही अलग तरीके से लग रही हो, मगर इसमें आपको जो ही बताया जा रहा है बिल्कुल सही सही बताया जा रहा है, ठीक है। इसमें कोई वो नहीं है, देखो आप लोग पढ़ोगे हमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हमारा कंटेंट अच्छा होगा तो और अच्छे पढ़ेंगे, ठीक है। और जो लोग रह गए उन लोगों को भी ऐड कर लीजिए, ठीक है। अन्य प्राचीन शब्द, अन्य प्राचीन शब्दावली, ठीक है। अपन क्या पढ़ेंगे? अन्य प्राचीन शब्दावली, जो कि ऋग्वैदिक काल में ऐसे ऐसे नामों का यूज़ किया गया है उसको बताया गया, बताएंगे अब, ठीक है। होता, ठीक है, अधर्व्यु, उद्गात, ठीक है। इन चार शब्द जो कि इम्पोर्टेंट है, ठीक है। होता कैसे कहते थे? प्रार्थना करने वाले पुरोहितों को क्या कहते थे? होता कहते थे। प्रार्थना करने वाले पुरोहितों को, प्रार्थना करने वाले पुरोहित या पुरोहितों, ठीक है, पुरोहित को क्या कहते थे? होता कहते थे। आयुवर्ध, ठीक है, इसमें कर्मकांड और एवं बलिदान को देने वाले पुरोहितों को किसके आयुवर्ध किसको कहते थे? अधर्व्यु, अधर्व्यु किसको कहते थे? कर्मकांड, कर्मकांड एवं पशु बलि देने वाले पुरोहित को, ठीक है। इसमें पुरोहितों को अलग अलग नाम से बताया गया है।
पुरोहित को, ठीक है। क्या क्या कहते? अर्धव्यू कहते थे कर्मकांड एवं पशु बलि देने वाले पुरोहितों को, ठीक है। उग्रगात किसको? सामवेद का गायन करने वाले, गायन करने वाले, सामवेद का गायन करने वाले पुरोहितों को क्या कहते थे? उद्गत कहते थे, ठीक है। ब्रह्मा, इसमें ब्रह्मा यज्ञ एवं विधि का पूर्वक करने वाले पुरोहितों या अध्यक्ष को, ठीक है, यज्ञ, ठीक है, किसको? यज्ञ विधिवत पूर्वक करने वाले पुरोहित का कहता था ब्रह्मा कहा जाता था, ठीक है। ये हो गया किसके? अन्य प्राचीन शब्दावली के नाम थे। इन चीज़ों में आपको अब कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। ये पेपर में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। एक और चीज़ है, ठीक है, पेपर में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब अभी तक के जितने भी पेपर हुए उतने सब में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ऋग्वेद में कितने शब्दों का कितनी बार यूज़ हुआ, ठीक है, इस चीज़ को लिखेंगे, ठीक है। ऋग्वेद में शब्दों का उल्लेख, ठीक है, किसमें? ऋग्वेद में शब्दों का उल्लेख, ठीक है। ओम, ठीक है, ओम शब्द का कितनी बार उल्लेख किया गया है? 1028 बार, ठीक है, क्योंकि ये मंत्र उच्चारण शब्द है, इसमें 1028 सूक्तियाँ, जिसमें 1028 पूरी सूक्तियों में ओम शब्द का प्रयोग किया है। जन शब्द का प्रयोग, जन शब्द का करिए 275 बार किसका? जन शब्द का प्रयोग किया गया है, किसमें? ऋग्वेद में जन शब्द का कितने? 275 बार प्रयोग किया गया। वर्ण का 23 बार, वर्ण शब्द का कितना? 23 बार प्रयोग किया गया है। राष्ट्र का, राष्ट्र का 10 बार प्रयोग किया गया है शब्द, ठीक है। गण का 46 बार गण शब्द का प्रयोग किया गया है। माता शब्द का 234 बार। किसको माता शब्द का प्रयोग किया गया है? राजन, इस शब्द का प्रयोग, राजन शब्द का एक बार प्रयोग किया गया है, ठीक है। वरुण शब्द का प्रयोग, वरुण का 30 बार, ठीक है। सूर्य देवता मतलब सूर्य का प्रयोग इन्होंने 10 बार किया गया है। रुद्र, रुद्र का कितनी बार प्रयोग किया गया है? रुद्र का 3 बार। ग्राम का 13 बार, ठीक है, ग्राम का 13 बार प्रयोग किया गया है। किसका? ग्राम का 13 बार किया गया है। सभा का 8 बार, किसका? सभा का 8 बार प्रयोग किया गया है। अग्नि का 200 बार, अग्नि का 200 बार शब्द का प्रयोग किया गया है। गंगा का, गंगा शब्द का प्रयोग एक बार किया गया है। ऋग्वेद में गंगा शब्द का प्रयोग एक बार किया गया है। विष का 171 बार, ठीक है। अश्व का 315 बार, ठीक है। इंद्र का 250 बार, कितना? 250 बार इंद्र शब्द का प्रयोग किया गया है। गौ का 176 बार, 176 बार उसका प्रयोग किया गया है। पिता का 355 बार पिता शब्द का प्रयोग किया गया है। सोम शब्द का 120 बार, सोम का 120 बार प्रयोग किया है। कृषि का 24 बार प्रयोग ऋग्वेद में किया गया है, ठीक है। समिति का 9 बार, समिति का 9 बार इस वेद इसमें प्रयोग किया गया है। विष्णु का 6 बार, विष्णु शब्द का प्रयोग 6 बार किया गया है, ठीक है। कुलप का 2 बार, ठीक है, 2 शब्द बार प्रयोग है। वैश्य का 1 बार, वैश्य शब्द का प्रयोग 1 बार किया है, ठीक है। और समुद्र देवता, समुद्र का 1 बार यूज किया गया है, ठीक है। सूत का, सूत शब्द को 1 बार बताया गया है, ठीक है। इन शब्दों के बारे में क्या किया है <coughs> ऋग्वेद में इन शब्दों का प्रयोग किया गया है, ठीक है। जैसा कंटेंट आपको मिल रहा है यहाँ पे कोई किसी को कंटेंट नहीं देगा इतना बढ़िया, ठीक है।
इसके बाद अपन लोग क्या पढ़ेंगे, उत्तर वैदिक काल पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें क्या पढ़ेंगे, उत्तर वैदिक काल के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। वो पढ़ेंगे कल की क्लास में, रोज़ शाम को 6 बजे हम अपनी क्लास में क्या पढ़ेंगे, lucent के बारे में पढ़ेंगे। सुबह पढ़ती है डेली का करंट अफेयर। आप जितने लोग ऐड होगे उतना बढ़िया कंटेंट मिलेगा। वैसे भी कंटेंट इतना बढ़िया मिल रहा है। देखिए, ओम शब्द का प्रयोग ऋग्वेद में कितनी 1028 पर, जन शब्द का 275, वर्ण शब्द का 23, राष्ट्र का 10, गण का 46, माता का 234, राजन का 1, वरुण का 30, सूर्य का 10, रुद्र का 3, ग्रामीण का 13, सभा का 8, अग्नि का 200, गंगा का 1, विश्व का वैश्य का 171, अश्व का 315, इंद्र का 250, गौ का 176, पिता का 355, सोम का 120, कृषि का 24, समिति का 9, विष्णु का 6, कुलपति का 2, वैश्य का 1, समुद्र का 1 और सूत का 1। इन शब्दों का प्रयोग मिला है किसमें, ऋग्वेद में इन शब्दों का प्रयोग मिला है। जितने दिया है जिस सारे पेपर में आए हुए हैं, इन शब्दों के बारे में पूछा गया किसी भी लेवल के पेपर में, ठीक है। और जो लोग रह गए हैं उन लोगों को जोड़ दिए, ठीक है। Thanks friends, इतने ज़्यादा कुछ नहीं कहते, लाइक और शेयर करना ना भूलें, ठीक है।